Information Technology Centre को सब्सक्राइब करने के लिए ये वाला बटन दबाएँ। वेलकम फ्रेंड्स, मेरे चैनल Information Technology Centre में आपका फिर से स्वागत है। अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो मेरी प्लेलिस्ट जरूर चेक करें। वहाँ आपको complete share market, provident fund, SGB और बहुत सारे इन्वेस्टमेंट प्लान, जितने भी निवेश के प्लान्स होते हैं, बेहतरीन प्लान्स, उन सब की कंप्लीट फुल डिटेल जानकारी आपको मेरे वीडियो में देखने मिलेगी। और सबसे बड़ी बात, 100% सही और संपूर्ण जानकारी देखने को मिलेगी, आधी अधूरी और गलत जानकारी मेरे चैनल पर आपको नहीं मिलेगी। इसके अलावा नेशनल पेंशन स्कीम मैं खत्म कर चुका हूँ। जितने भी आपके मन में प्रश्न होते हैं टैक्स से संबंधित या रिटर्न से संबंधित, उन सबके मैं जवाब दे चुका हूँ। आप मेरी प्लेलिस्ट जरूर चेक करना। हम अभी Public Provident Fund की सीरीज लेके चल रहे हैं PPF की, जिसमें मैंने कई वीडियो बना दिए हैं और PPF क्या होता है और इसके रूल्स एंड रेगुलेशंस क्या है, आपके जितने भी प्रश्न हैं उन सबके मैं जवाब दे चुका हूँ कंप्लीटली। फिर आज क्या लाया हूँ मैं आपके लिए, आज मैं लाया हूँ PPF का संपूर्ण Google का best Excel PPF loan calculator. अभी तक आपको Google पे लोन कैलकुलेटर कहीं नहीं देखने को मिला होगा। 99% दावा करता हूँ कि आप पूरे Google पर कहीं छान लेना, आपको लोन कैलकुलेटर नहीं मिलेगा, मैच्योरिटी कैलकुलेटर मिलेंगे, वो भी गलत मिलेंगे। सर आप गलत कैसे कह देते हो? मेरे पुराने वीडियो देखना, मैंने उसमें उसको गलत सिद्ध कर दिया है कि जितने भी Google में कैलकुलेटर हैं, चाहे यूट्यूब वाले बताते हों या Google वाले वेबसाइट्स, जो बड़ी-बड़ी नामी ग्रामी वेबसाइट्स है, वो भी गलत दे रही है। मैंने सही कैलकुलेटर बना के दिया है आप लोगों को, आप उसको चेक कर लेना, पिछले वीडियो में है और उन्हीं कई वीडियो में आपको ये गलतियाँ भी देखने को मिलेगी जो मैंने स्पष्ट की है कि कैसे मेरा कैलकुलेटर बेस्ट कैलकुलेटर है। ठीक है, तो आज मैं लाया हूँ लोन कैलकुलेटर। इससे आप अपने लोन की कैलकुलेशन कर पाएँगे कि कितना आप लोन ले सकते हैं। सबसे पहले कुछ बेसिक जानकारी कैलकुलेटर पे चलने से पहले, वरना हम इसको समझ नहीं पाएँगे कैसे कैलकुलेट होता है लोन। तो देखिए, लोन फैसिलिटी ऑन PPF, ये तो हमको पता है ही, मैंने अपने पुराने वीडियो में बता दिया था कि PPF पर लोन की फैसिलिटी मिलती है, आप लोन ले सकते हैं। लेकिन क्या शर्तें हैं, कैसे ले सकते हैं, वो देख लीजिए। Number one point, you can take a loan on your account from third year to sixth financial year from opening of the account. ध्यान दे, आप लोन कब ले सकते हैं? तीसरे साल से छठे साल तक। ध्यान देना, तीसरे साल से लेके छठे साल तक आप लोन ले सकते हैं PPF पर। नंबर दो, you can avail maximum 25% amount of the balance at the end of second immediately preceding year would be allowed as loan. और आप कितना लोन ले सकते हैं? 25% अमाउंट। किसका? जो end of second immediately preceding year होगा उसका आप 25%, जितना भी बैलेंस होगा उसका 25% आप लोन ले सकते हैं। For example, if a loan is applied in 2014-15, financial year then 25% of the balance at the end of 2012-13 can be taken as a loan. अगर आपने 2014-15 में अप्लाई किया है लोन के लिए तो 2014-15 से एक साल पहले छोड़ दो, यानी कि 2013-14 छोड़ दो, तो 2012-13, 2012-13 का मतलब कि सेशन जो है फाइनेंशियल ईयर 2012-13 में जितना उसका एंड में बैलेंस बचा होगा उसके 25% का आप लोन ले सकते हो। 2012-13 का मतलब क्या होगा कि 2013 मार्च, 31 मार्च 2013, यहां तक 2012-13 माना जाएगा ये सेशन। ठीक है, अब आगे देखते हैं, मैं अभी कंप्लीट एक्सेल में लेके चलूंगा आपको। लोन फैसिलिटी का तीसरा पॉइंट देख लेते हैं। The rate of interest on loan will be 1% per annum but the actual loan cost shall be higher, that is from interest rate plus the 1% interest that you pay on PPF loan. सरकार ने PPF पर लोन की जो इंटरेस्ट रेट तय की है वो 1% है। वाह क्या बात है, केवल 1% ब्याज पर हमको लोन मिल रहा है। हाँ, 1% ब्याज पर ही लोन मिल रहा है, लेकिन ये वास्तविकता की सच्चाई भी नहीं है। सरकार तो सही कह रही है कि 1% ब्याज पर लोन मिलेगा, लेकिन जो लोन दिया जाएगा ना आपको, उसकी कॉस्ट ज्यादा होगी। कैसे सर? कि आपकी जो राशि है उसी में से आपको लोन दिया जाएगा, समझ रहे हो? आपने जो अब तक PPF में अमाउंट जमा कराया था उसी में से आपको लोन दिया जाएगा। तो जो अमाउंट आप बाहर निकाल लेंगे उस पर जो PPF आपको ब्याज दे देता वो आपको ब्याज नहीं मिलेगा। जैसे सपोज कीजिए अभी 7.1% चल रही है PPF की इंटरेस्ट रेट, ठीक है, तो आप जो भी पैसा निकालेंगे ना वो कितना चार्ज होगा उसका, एक्चुअल कॉस्ट कितनी हो जाएगी उसकी, 7.1 प्लस 1, यानी कि 8.1% के हिसाब से आपको ये लोन पड़ेगा। फिर भी मार्केट से सस्ता ही है क्योंकि मार्केट में लोन की रेट बहुत ज्यादा है। तो PPF पर लोन एक आसान लोन होता है, सस्ता लोन होता है, इससे सस्ता लोन आपको कोई भी नहीं देगा। फिर फोर्थ नंबर है withdrawal are to be repaid within 36 month, 3 years. और जो भी लोन लें उसे 36 महीने में यानी कि 3 साल में चुकाना जरूरी है, अन्यथा आपके ऊपर पेनल्टी लग जाएगी। पांचवा, a fresh loan is not allowed when a previous loan of और इंटरेस्ट इज आउटस्टैंडिंग। यदि आपने पहले कोई लोन ले रखा है और उसका ब्याज नहीं चुकाया है और उसका मूलधन नहीं चुकाया है, प्रिंसिपल अमाउंट नहीं चुकाया है, तो आपको अगला लोन नहीं मिलेगा। जब तक पिछला लोन नहीं चुकाओगे तब तक अगला लोन नहीं मिलता है। फिर अगला पॉइंट छठा, you can take second loan after repaying the first one. ठीक है, तो सेकंड लोन कब लोगे? जब पहला लोन चुका दोगे। सातवां point, interest rate is 1% if repaid within 36 month. अगर 36 महीने में आपने लोन को चुका दिया तो, तो 1% लगेगा ब्याज, ध्यान रखना।
If you fail to repay the loan within 36 month, six percent extra interest than normal interest will be charge and the amount will be debited from your PPF account at the end of each financial year. और अगर आपने 36 महीने के अंदर नहीं चुकाया तो आपको 6% एक्स्ट्रा इंटरेस्ट देना पड़ेगा और वो हर साल आपके डेबिट कर लिया जाएगा PPF अकाउंट से। ये ध्यान रखना, ये 6% और ये 1%, 1%, 6% नहीं है। एक का मतलब कि 7.1% PPF की इंटरेस्ट रेट चल रही है तो 7.1 प्लस 1 8.1 हो जाएगा। ऐसे ये 7.1 प्लस 6 हो जाएगा। ये एक्चुअल कॉस्ट है, ठीक है। फिर एट्थ नंबर का है the repayment may be made either in lump sum और इन इंस्टॉलमेंट। और जो आप पेमेंट करते हैं इसकी PPF पर loan की, आप चाहें तो एक साथ भी पूरा का पूरा loan का अमाउंट चुका सकते हैं या आप चाहें तो किस्तों के रूप में भी चुका सकते हैं, लेकिन 36 महीने तक जरूर चुका दें, वरना पेनल्टी बहुत भारी पड़ जाएगी आपको। ठीक, तो ये तो हो गई कुछ गाइडलाइंस इसकी लोन फैसिलिटी ऑन PPF की। अब हम चलते हैं अपनी एक्सेल पर। फ्रेंड्स, ये आ चुके हैं हम हमारे PPF calculator पे। मैं आपको फिर से बता देता हूं कि फाइनेंशियल ईयर क्या होता है। 1 अप्रैल से 31 मार्च के ईयर को फाइनेंशियल ईयर कहा जाता है, ठीक है। और 2019-20 के फाइनेंशियल ईयर का मतलब क्या होगा कि 1 अप्रैल 2019 से 31 मार्च 2020, इसको हम कहते हैं 2019-20 का फाइनेंशियल ईयर। फिर 1 अप्रैल 2020 से 31 मार्च 2021, इसे हम कहेंगे 2020-21 फाइनेंशियल ईयर, ठीक है। तो फाइनेंशियल ईयर हमेशा 1 अप्रैल से प्रारंभ होता है और फिर अगले साल की मार्च को खत्म होता है। तो इस तरह से ये 2019, 20, 20, 21, इस तरह से हम इसको कैलकुलेट करते हैं। क्लियर हो गया ना आपको? अब हम बात कर लेते हैं अपने कैलकुलेटर की। मैं तीन प्रकार के कैलकुलेटर लाया हूं, दो प्रकार के कैलकुलेटर लाया हूं और एक लाया हूं PPF इंटरेस्ट रेट हिस्ट्री। इसकी अभी मैं चर्चा कर देता हूं। ये क्या है, देखो इस पे क्लिक करोगे ना आप तो यहां आपको इतिहास उन्नीस सौ अड़सठ से ये PPF की स्कीम स्टार्ट हुई है तब से लेकर आज तक जो जो रेट ऑफ इंटरेस्ट रही है वो एक्चुअल लाया हूं। ये सब सही है, ये कोई भी गलत नहीं है, ध्यान रखना। एक्चुअल डाटा है, ओरिजिनल डाटा है, बहुत मेहनत से बनाया है। तो जब आप loan की कैलकुलेशन करें तो आप इस डाटा का यूज कर लेना। यहां तक तो आप इसका यूज कर लेना और इसके बाद आप किसी वेबसाइट से तलाश लेना, ठीक है। तो फिलहाल ये तो हो गया आपका ये वाला सेक्शन। अब हम आते हैं, दो तरह के कैलकुलेटर है, एक PPF calculator फिक्स्ड वाला है और एक PPF calculator एनी है, ठीक। यहां से आप मैच्योरिटी की भी कैलकुलेट कर सकते हैं कि मान लीजिए मैंने दस हजार रुपए मंथली जमा कराए, ये monthly, quarterly, half yearly, annually कैसे भी हो सकता है। दस हजार जमा कराए, ठीक है।
मैं पहले दोनों वाला बता रहा हूं, एक तो ये वाला बता रहा हूं और एक ये कस्टमाइज बताऊंगा जिसमें आप सब कुछ अपनी एंट्री अपने अनुसार कर सकते हो। ये कस्टमाइज रहेगा, फिलहाल हम इसकी बात कर लेते हैं फिक्स वाले की। तो इसमें अगर मैं दस हजार रुपए के हिसाब से जमा कराता हूं और अगर रेट ऑफ इंटरेस्ट अभी कितनी चल रही है सेवन पॉइंट वन, तो मैं यहाँ सेवन पॉइंट वन लिख देता हूं। तो देखिए मेरी मैच्योरिटी अमाउंट कितना होगा, पैंतीस लाख चार हजार तीन सौ अड़तालीस, और इन्वेस्टमेंट कितना किया मैंने उन्नीस लाख, ठीक है लगभग, और इंटरेस्ट अमाउंट कितना हुआ लगभग पंद्रह लाख, ठीक, पंद्रह लाख चौरासी हजार तीन सौ अड़तालीस के आसपास। ये हो गया क्लियर। तो ये तो हो गया हमारा मैच्योरिटी। मैच्योरिटी के बारे में मैंने पिछला वीडियो बना दिया है, आप उसको चेक कर लेना कैसे मैच्योरिटी कैलकुलेट करते हैं, वो सारी कहानी पिछले वाले वीडियो में देखने को मिलेगी आपको, जिसमें मैंने इन दोनों कैलकुलेटर का यूज सिखा दिया है कि कैसे आप अपना मैच्योरिटी कैलकुलेट कर सकते हैं। अभी हम केवल लोन की बात कर रहे हैं। तो अगर आप दस हजार रुपए मंथली चुकाते हो तो कितना लोन मिलेगा, कैसे मिलेगा, ये देखो। ये तो गया आपका पहला साल। अच्छा मान लो यहां पे किसी ने अगर 2021 में चालू किया, ठीक, 2021 में चालू किया, अप्रैल 2021 में, तो ये कौन सा सेशन कहलाएगा, ये कहलाएगा 2021-22, क्योंकि अप्रैल से लेकर दिसंबर तक तो 2021 हो गया, फिर जनवरी से 2022 स्टार्ट हो जाएगा ना। तो ये वाला जो फाइनेंशियल ईयर हो जाएगा वो हो जाएगा 2021-22, फिर ये हो जाएगा 2022-23, इस तरीके से ये फाइनेंशियल ईयर चलेगी। तो देखो अगर आप दस हजार रुपए मंथली जमा कराते हो और 7.1% रहती है इंटरेस्ट रेट PPF की, तो आप पहले साल कोई लोन नहीं ले पाओगे, दूसरे साल कोई नहीं ले पाओगे, तीसरे साल ले पाओगे। जैसा कि मैंने कहा, you can take a loan on your PPF account from third to six financial year opening of the account, और कितना 25%। तो ये ऑटोमेटिकली कैलकुलेट होके आ जाएगा। देखो इकतीस हजार एक सौ चौवन रुपए आपका लोन का अमाउंट अवेलेबल है, आप ले सकते हो। सर किस आधार पर निकाला ये तो बता दो। तो 25% ऑफ द फर्स्ट ईयर, तो फर्स्ट ईयर कहाँ है, ये रहा, ये रहा फर्स्ट ईयर, ये फर्स्ट ईयर है और इसमें बैलेंस कितना है एक लाख चौबीस हजार छह सौ पंद्रह। तो एक लाख चौबीस हजार छह सौ पंद्रह को आप पच्चीस परसेंट निकाल लो। देखो एक लाख चौबीस हजार छह सौ पंद्रह का पच्चीस परसेंट, ये निकल के आ गया इकतीस एक सौ तिरपन पॉइंट पिचहत्तर, जो कि लमसम में इकतीस एक सौ चौवन होता है राउंड फिगर में, ठीक है। तो ये ऑटोमेटिकली कैलकुलेट हो जाएगा कि कितना लोन आप ले सकते हैं। ऐसे ही चौथे साल में आप कितना लोन ले सकते हैं ये भी ऑटोमेटिकली कैलकुलेट होके आ जाएगा, यहाँ देखिए, ठीक है। चौथे साल में आप कितना लोन ले सकते हैं, जितना दूसरे साल में आपका अमाउंट था ये वाला, इसका पच्चीस परसेंट, ठीक है ना, ये आ गया निकल के। ऐसे ही ऑटोमेटिक कैलकुलेशन है। पांचवें साल में आप कितना लोन ले सकते हैं, ये कहानी आ गई है, यहाँ पे लिखा हुआ आ जाएगा अमाउंट। और छठे साल में आप कितना लोन ले सकते हैं वो यहाँ लिखा हुआ आ जाएगा अमाउंट। फिर इसके आगे लोन नहीं ले सकते, छह साल के बाद आप लोन नहीं ले सकते। छठे साल तक ठीक है, छठे साल तक, छठे फाइनेंशियल ईयर तक आप लोन ले सकते हैं। छठे साल का मतलब क्या है, छठा फाइनेंशियल ईयर, ठीक है ना। तो यहाँ तक आप लोन ले सकते हैं, उसके बाद आप लोन कभी भी नहीं ले पाएँगे। यह है इसकी व्यवस्था 25% लोन की। तो ये तो हो गया फिक्स्ड डाटा जिसमें आपने ये कल्पना करके ये सारा भर लिया। अब एक्चुअल डाटा पे आते हैं, ये क्लिक करना, लेकिन ये थोड़ा बड़ा कैलकुलेटर है, इसमें आपको मेहनत भी थोड़ी ज्यादा करनी होगी। PPF कैलकुलेटर एनी, इसमें भरना क्या है, इसमें ये सब चीजें भरनी है, जितनी भी ये ग्रीन चीजें दिख रही है ना, ये सब भरनी है। इस ग्रीन को छोड़कर जहां जहां ग्रीन दिखे ना वो सब भरना है। तो यहाँ डेट लिखना जरूर, जरूरी है, अगर डेट नहीं लिखी ना आपने तो गड़बड़ हो जाएगी। अब सर ये डेट्स कहां से मिलेंगी? अगर आप एसबीआई के कस्टमर है तो, तो मैं बता देता हूं कि योनो ऐप में जाना, योनो ऐप ध्यान रखना, उसकी PPF हिस्ट्री में जाओगे तो सारा आपको डेट वगैरह सब मिल जाएगा। लेकिन अगर आपने अकाउंट स्टेटमेंट निकालने की कोशिश की ना एसबीआई की, तो उसमें नहीं मिलेगी, क्योंकि उसमें तो पिछले तीन साल का ही डाटा मिलेगा। और आपने मान लो चार पांच साल हो गए आपको PPF का अकाउंट खुलाए, तो आपको ये चीजें पता नहीं चलेंगी। तो आप वो अकाउंट हिस्ट्री से देखना, ठीक है, PPF की, तो वहाँ से आप देख लेना कि किस तारीख को मैंने कितना पैसा जमा कराया। जैसे मान लो मैंने एक अप्रैल, एक सितंबर को मैंने जमा कराया था एक लाख पचास हजार, ठीक है, तो एक लाख पचास हजार जमा कराया मैंने, कौन सी, एक सितंबर दो हजार इक्कीस को मान लो, ये सपोज कर लो, मैं आगामी आने वाले साल की बात कर रहा हूं कि एक अप्रैल, एक सितंबर को मैंने 2021 को जमा कराया एक लाख पचास हजार, ठीक, यहाँ से अकाउंट खोला है मैंने। तो देखो अब होगा क्या, मुझे अगर केवल मैंने यहाँ जमा कराया, फिर मैंने यहाँ जमा करा दिया, पाँच तारीख को यहाँ जमा करा दिया मैंने एक लाख पचास हजार, फिर से फिर मैंने यहाँ अगले महीने, अगले साल में मैंने फिर जमा करा दिया, या नहीं भी जमा कराऊं तो भी मुझे लोन मिल रहा है। देखो सैंतीस हजार पांच सौ का लोन मिल रहा है। क्यों मिल रहा है सैंतीस हजार पांच सौ का लोन? क्योंकि जितना मैंने जमा कराया था उसका पच्चीस परसेंट मिलेगा मुझे। पच्चीस परसेंट मतलब इसका पच्चीस परसेंट, डेढ़ लाख का पच्चीस परसेंट। तो ये ऑटोमेटिकली कैलकुलेशन होगी, ये ऑटोमेटिकली कैलकुलेशन होगी कि आपको कितना लोन मिलेगा। सिर्फ आपको वैल्यूज पुटअप करनी है। यहाँ आप जो चाहे एंट्री कर सकते हैं। मान लीजिए एक साल में आपने चार बार पैसा जमा कराया, दस बार जमा कराया, तो वो पहली अकाउंट की एंट्री से लेके जितनी भी एंट्रियां हैं वो ये करनी होगी। अगर मान लो 2021 अप्रैल पांच तारीख को स्टार्ट किया, पांच तारीख को मैंने दस हजार जमा कराया सपोज करो, ठीक है, पांच अप्रैल 2021 से, तो ये वाला सेशन कौन सा होगा ये ध्यान रखना। ये फाइनेंशियल ईयर कौन सा हो गया 2021-22, जिस साल हमने अकाउंट स्टार्ट किया है वहाँ से फाइनेंशियल ईयर स्टार्ट हो जाएगा 2021-22 ऐसे करके, लोन के लिए और विड्रॉल के लिए। लेकिन मैच्योरिटी के लिए ये काउंट नहीं होगा। मैच्योरिटी के लिए अगर आपने कभी भी अकाउंट अप्रैल से दिसंबर के बीच में खुलाया, ध्यान देना, अगर अप्रैल से दिसंबर के बीच में खुलाओगे अकाउंट तो आपकी मैच्योरिटी हमेशा एक साल प्लस में आएगी। एक साल प्लस में मतलब कि पंद्रह साल की होती है मैच्योरिटी तो आपको सोलह साल दिखाई देगी।
ठीक है, लगभग सोलहवें वर्ष में चल जाएँगे, सोलह साल नहीं सोलहवें वर्ष में चल जाएँगे हम। जबकि जनवरी से इसमें खोलोगे ना आप तो आपको जनरली वो फिफ्टीन के आसपास दिखाई देगी। ठीक है, आप इसके लिए मेरा मैच्योरिटी कैलकुलेटर यूज कर लेना, मैंने मैच्योरिटी कैलकुलेटर पे कंप्लीट वीडियो बनाया हुआ है और हंड्रेड परसेंट सही है वो कैलकुलेटर, आप उसका यूज कर लेना तो आपको ये मैच्योरिटी का पता चल जाएगा। थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड लग रहा होगा आपको, लेकिन कॉम्प्लिकेटेड ये है कि आपको सिर्फ क्या करना है, देखो सारी कॉम्प्लिकेशन खत्म करता हूं। आप तो अपनी डेट चेक करते जाना कि मैंने भैया 2021 में पांच पांच दो हजार पांच अप्रैल 2021 को दस हजार रुपए जमा कराए, फिर पांच सितंबर 2021 को मैंने मान लो पचास हजार रुपए जमा कराए, ठीक, फिर मैंने अगले ये 2021 हो गया, अब यहां से 2022 स्टार्ट हो गया है जनवरी से, तो 2022 की जनवरी को मैंने मान लो जमा कराए कितने, मैंने 2022 की जनवरी 10 को जमा कराए बीस हजार रुपए, ठीक। फिर अगले सेशन में मैं गया तो 2022 में मैंने अप्रैल में जमा कराए मान लो तीस हजार रुपए। इस तरीके से ये डेट में नहीं डाल सकते, डेट आपको डेट के अनुसार लिखनी होगी, तो ये तीस हजार रुपए जमा करा देता हूं। तो कहने का मतलब आपको अपने रियल डाटा, रियल डाटा जो आपकी बैंक की PPF की पासबुक में होंगे या हिस्ट्री में होंगे, वो लेकर यहां डालना है, ये इन, इन सालों में डालना है, ठीक है। तो ऑटोमेटिकली आपको यहां PPF का कैलकुलेशन आ जाएगा। कितने साल तक डालना है, तीन, जाहिर बात है लोन कितने साल तक मिलता है, छह साल तक मिलता है, तो आप केवल छह साल तक का ही डाटा डालें, उसके बाद का डाटा नहीं डालें। जब से अकाउंट ओपन किया है तब से लेकर छह साल तक का डाटा इसमें भर दें तो आपको ये सारा का सारा लोन का अमाउंट यहाँ ऑटोमेटिकली कैलकुलेट हो जाएगा। अब कैलकुलेट होने के लिए एक चीज और है, ये और कॉम्प्लिकेटेड है, यहाँ इंटरेस्ट रेट और डालनी पड़ेगी। तो हिस्ट्री में जितनी भी इंटरेस्ट रही है, किस तारीख से कितनी तारीख तक रही, वो मैंने यहां रख दी है। अब आपको ये भरने में थोड़ी सी दिक्कत हो सकती है, जैसे मान लो ये हमने सपोज करो ये है, कितनी तारीख है ये, ये मान लो है पांच दो हजार ग्यारह, ठीक है, हम इसको मान लेते हैं पांच दो हजार ग्यारह, अप्रैल की पांच दो हजार ग्यारह से मैंने इन्वेस्टमेंट स्टार्ट किया, तो पांच दो हजार ग्यारह को कितनी इंटरेस्ट रेट थी, यहां से देखो, देखो पांच दो हजार ग्यारह, पांचवा महीना दो हजार ग्यारह का, तो ये रहा तीन दो हजार तीन से तीस ग्यारह दो हजार ग्यारह तक कितनी थी रेट ऑफ इंटरेस्ट, आठ परसेंट, तो पांचवा महीना भी इसी में आ गया, तो आपको ये आठ परसेंट यहां लिखना होगा, आठ परसेंट। और कब तक रही ये आठ परसेंट, फिर ग्यारह तक, ग्यारह यानी कि नवंबर तक, तो नवंबर तक आप आठ परसेंट ही करके चलो, फिर ये नवंबर तक आठ परसेंट।
नवंबर तक आठ परसेंट। फिर उसके बाद क्या हो गई इंटरेस्ट रेट? उसके बाद हो गई एक बारह दो हज़ार ग्यारह से इकतीस मार्च तक 8.6 हो गई। तो 31 मार्च 2012 अगले साल तक, अगले साल मार्च तक कर दो इसको, कितनी? 8.60 कर दो इसको। तो ये 8.60 कर देता हूं मैं, 8.6, 8.6 मार्च तक कर दो इसको, 8.6 और ये 8.6। तो ये 2012 आ गया, यहाँ पे जनवरी से 12 स्टार्ट हो गया था, तो मार्च 2012 तक 8.6 मैं इस तरह से इसको लिख दूंगा। ऐसे ही मैं आगे कैलकुलेट करता जाऊंगा। सर ये कॉम्प्लिकेटेड है क्या? 100% है, क्योंकि आपको यहाँ इंटरेस्ट रेट एक एक चेक करनी पड़ेगी किस डेट से किस डेट के दौरान थी। लेकिन ये गारंटी है कि आपको आपके रियल डाटा से रियल कैलकुलेशन होगी लोन की। पूरे Google पे लोन का कैलकुलेटर कहीं नहीं है, सब फर्जी है। ये कैलकुलेटर आपको ऑटोमेटिक सिस्टम से देगा कि आपने क्या कैलकुलेशन आपका लोन का अमाउंट बन रहा है, ठीक है ना। तो आप यहां से देख लेना, अगर गोल देखना चाहते हैं तो यहां से कर लेना। अगर मान लो आप मंथली दस हजार रुपए जमा कराते हैं तो, तो आपको, या क्वार्टरली कोई जमा कराते हैं दस हजार, या आप हाफ ईयरली जमा कराना चाहते हैं या एनुअली, तब तो यहां से दिक्कत है ही नहीं। लेकिन आप मंथली भी जमा नहीं कराते, क्वार्टरली भी जमा नहीं कराते और एनुअली भी जमा नहीं कराते, आप क्या करते हो, ऊट पटांग जमा कराते हो, कभी दस हजार, कभी पचास हजार, कभी बीस हजार, कभी डेढ़ लाख एक साथ। तो फिर आपको ये कैलकुलेटर यूज करना ही पड़ेगा, आपके पास फिर ऑप्शन नहीं है, ठीक है ना। तो उम्मीद है आपको ये कैलकुलेटर अच्छा लगा होगा। बहुत कॉम्प्लिकेटेड रहा है, मैंने बहुत मेहनत करके ये वीडियो बनाए हैं और ये कैलकुलेटर बनाने में तो मेरा दम निकल गया है, सीरियसली मैं बताऊं, क्योंकि इसमें बहुत कैलकुलेशन हुई है। तो अगर आपको ये कैलकुलेटर अच्छा लगा हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना चैनल को, क्योंकि आपके सब्सक्रिप्शन से मुझे हिम्मत मिलती है और आगे बढ़ने की प्रेरणा भी मिलती है। तो आज के वीडियो के लिए धन्यवाद।
फ्रेंड्स, चैनल अच्छा लगा हो तो सब्सक्राइब जरूर करें। मेरे चैनल पर आपको संपूर्ण शेयर बाजार, नेशनल पेंशन स्कीम और बेस्ट इन्वेस्टमेंट प्लान्स की 100% सही और संपूर्ण जानकारी मिलेगी। आप मेरे चैनल पर प्लेलिस्ट जरूर चेक करें, वो नीचे की साइड में है, देखें उसको। और आज का पूरा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।